जोंग Yoo Jong, मात्र तेईस साल की एक आम से परिवार की एक आम सी दिखने वाली लड़की, जिसने हाल फ़िलहाल में ही अब तक की सबसे अजीब और दर्दनाक घटना को अंजाम दिया है। जोंग Yoo Jong का जन्म साउथ कोरिया के बुसान शहर में हुआ था। उसके माँ बाप कौन हैं, कौन थे, इसके बारे में किसी को कुछ नहीं पता। वो शुरू से ही अपने ग्रैंडफादर के साथ रहती थी, यहाँ तक कि उसकी ग्रैंडमदर भी नहीं थी। योजुंग बचपन से ही बाकी आम बच्चों की तरह ही थी। कभी भी उसमें कुछ भी ऐसा बिहेवियर नहीं देखा गया जैसा कि नॉर्मली साइको सीरियल किलर्स के केस में देखा जाता है, क्योंकि साइको किलर्स में एक चीज़ बहुत कॉमन होती है कि वो बहुत ही इंट्रोवर्ट और क्रीपी टाइप के होते हैं, इसीलिए उनके ज़्यादा दोस्त भी नहीं होते। लेकिन योजुंग का केस एकदम अलग था। वो काफ़ी एक्सट्रोवर्ट थी और उसके स्कूल में अच्छे खासे दोस्त भी थे और उसके बारे में कभी भी किसी को ऐसा नहीं लगा कि जैसे उसके बारे में कुछ अजीब है या फिर वो बाकियों से कुछ अलग है। लेकिन हाई स्कूल ख़त्म होने के बाद यूजुंग अपने सभी दोस्तों और जाने वालों से कॉन्टैक्ट ख़त्म कर लेती है और वो अकेली रहने लगती है। वो कॉलेज यूनिवर्सिटी तो नहीं जा पाती, इसीलिए वो छोटी मोटी नौकरियाँ और पार्ट टाइम जॉब्स करने लगती है। तकरीबन पाँच साल बीत जाते हैं उसे हाई स्कूल ख़त्म किए, लेकिन उसकी ज़िंदगी में कोई ख़ास बदलाव नहीं आता। उसकी वही बोरिंग ज़िंदगी चलती रहती है और अभी तक उसे कोई ढंग की जॉब भी नहीं मिली थी। वो ज़्यादा दिनों तक कहीं भी किसी भी जॉब पर टिककर काम नहीं कर पाती थी और उसे अपनी इस बोरिंग ज़िंदगी से नफरत हो चुकी थी। वो अपनी ज़िंदगी में कुछ बदलाव लेके आना चाहती थी, लेकिन इन सब के बीच में उसकी लाइफ में एक ही चीज़ थी जो कि उसे सबसे ज़्यादा पसंद थी और उसे खुशी देती थी, और वो थी true crime documentaries देखना, क्राइम नॉवेल्स पढ़ना और रियल लाइफ क्राइम्स रिलेटेड कुछ भी, कोई भी मूवी या सीरीज या फिर कोई भी सीरियल किलर रिलेटेड स्टोरीज सुनना या फिर पढ़ना, जैसे कि फिलहाल आप लोग ये वीडियो देख रहे हो। वो ये सब बहुत मात्रा में देखती थी और धीरे धीरे वो इस डार्क क्राइम रिलेटेड स्टफ से ऑब्सेस्ड बन चुकी थी। उसे जब भी मौका मिलता था वो यही सब देखती रहती थी और देखते ही देखते उसके मन में क्यूरियोसिटी जागने लगी कि किसी की जान लेना या किसी का मर्डर करना कितना मज़ेदार और इंटरेस्टिंग काम होता होगा। उसके मन में थॉट्स आने लगे कि किसी को चाकुओं से घोंपना और फिर लाश को ठिकाने लगाना, लाश के छोटे छोटे टुकड़े करना, ये कितना इंटरेस्टिंग काम है। और एक पॉइंट पर आकर वो अपनी इस सोच और रियलिटी के बीच का डिफरेंस भूल चुकी थी। अब उसे अपना ये शौक पूरा करना था किसी की जान लेकर। वो दिन रात प्लान बनाती रहती और रिसर्च करती रहती कि ऐसे क्राइम्स को कैसे अंजाम दिया जाता है, कैसे किसी की बॉडी को डिसमेंबर करके ठिकाने लगाया जाता है और ऐसे क्राइम करने के लिए कैसे किसी विक्टिम को ढूंढा जाता है। और आखिरकार उसे एक जरिया मिल जाता है अपना शिकार ढूंढने का। दरअसल साउथ कोरिया में बहुत से लोग ऑनलाइन ट्यूटर ऐप्स का यूज़ करते हैं अपने लिए कोई भी ट्यूशन टीचर ढूंढने के लिए। यूजुंग इन्हीं में से एक ऐप को चुनती है, उस पर अपनी आईडी बनाती है और कई सारे ट्यूटर्स को मैसेज करती है कि उसकी एक चौदह साल की बेटी है जिसे इंग्लिश का ट्यूशन रखवाना है, और इनमें से कुछ लोग, कुछ ट्यूटर्स उसके मैसेज का रिप्लाई भी देते हैं। और इन्हीं सब बातों के बीच में वो इन सबसे एक कॉमन सवाल पूछती है कि क्या वो लोग अकेले रहते हैं, क्योंकि वो चाहती है कि उसकी बेटी उनके वहाँ आकर ट्यूशन पढ़े। अब इस बात से कई ट्यूटर्स पीछे हट जाते हैं क्योंकि वो अपने पेरेंट्स के साथ रहते थे और वो उसकी बेटी को अपने घर पे पढ़ाना अफोर्ड नहीं कर सकते थे। लेकिन उनमें से एक 26 साल की किम का उसे रिप्लाई आता है कि हाँ वो अकेली रहती है और वो उसकी बेटी को अपने घर पे पढ़ाने के लिए तैयार है। तो इस तरह से योजुंग अपना टारगेट लॉक कर लेती है। इसके बाद योजुंग कहीं से एक स्कूल यूनिफॉर्म का इंतजाम करती है और 26 मई यानी कि इसी साल 2023 को वो ट्यूटर के घर के लिए वो यूनिफॉर्म पहनकर निकल जाती है और वहाँ जाने के कुछ ही देर बाद वो उस ट्यूटर की हत्या कर देती है। वो कई बार चाकुओं से उसके गले और उसकी छाती पर वार करती है और इसके बाद वो बड़े आराम से उसके घर से निकलती है और अपने घर के लिए निकल जाती है। अपने घर से वो एक खाली सूटकेस उठाती है और फिर मार्केट जाती है। वहाँ से वो कुछ औजार और पॉलीथीन के बैग खरीदती है। इसके बाद वो फिर से ट्यूटर के घर चली जाती है। वहाँ बैठकर वो इत्मीनान से उसकी बॉडी को छोटे-छोटे टुकड़ों में काटती है और फिर उन्हें पॉलीथीन बैग्स में भर के उसी ट्यूटर की बिल्डिंग के गार्बेज में फेंक कर आ जाती है और बाकी बचे टुकड़ों को वो सूटकेस में भरती है और उसके घर से वो सूटकेस लेकर निकल जाती है। लेकिन उसके घर से जाने से पहले वो अपनी यूनिफॉर्म को चेंज कर लेती है क्योंकि उस पर खून लग गया था और वो उसी के घर से उस ट्यूटर की ही एक ड्रेस पहन लेती है और उसका ट्यूटर के घर से बार-बार बाहर आना जाना ये सब कुछ एक सीसीटीवी कैमरा में भी रिकॉर्ड हो जाता है। खैर इसके बाद वो थोड़ी दूर जाती है। अब तक काफ़ी अंधेरा हो चुका था तो वो एक टैक्सी ले लेती है और नागदोंग रिवर के पास जाकर वो उसकी बॉडी को नदी में फेंक आती है और खाली सूटकेस लेकर वापस आ जाती है। लेकिन टैक्सी ड्राइवर को उस पर शक हो गया था कि ये लड़की इतनी रात गए एक नदी के पास एक सूटकेस लेकर क्यों आई है, इसीलिए उसने पुलिस को उस दौरान फ़ोन कर दिया था जब वो उस बॉडी को नदी में फेंकने गई थी। और इसके बाद पुलिस वही मौके पर पहुंच जाती है और जब वो उस सूटकेस को चेक करते हैं तो उन्हें सूटकेस में कुछ नहीं मिलता, वो सूटकेस खाली था लेकिन उसमें बहुत सारे खून के दाग लगे हुए थे। तो पुलिस इस बारे में उससे सवाल करती है कि ये खून कहाँ से आया है। तो वो झूठ बोल देती है कि उसे पीरियड्स आए थे इसीलिए वो खून वहाँ लग गया होगा, लेकिन पुलिस को उसकी ये बात पर विश्वास नहीं होता तो उससे हॉस्पिटल लेकर चले जाते हैं। वहाँ जब उसका चेकअप होता है तो ये बात सामने आती है कि ऐसी कोई बात नहीं थी। इसके ऊपर वो एक और झूठ बोल देती है कि दरअसल वो प्रेग्नेंट थी और वो अपने बेबी को नदी में फेंक कर आई है। लेकिन जब डॉक्टर्स उसका अल्ट्रासाउंड करते हैं तो ये बात भी झूठ निकल जाती है। इसके बाद भी वो बातों को थोड़ा इधर-उधर घुमाती है, लेकिन जब पुलिस सख्ती से उससे पूछताछ करती है तो वो ये कबूल कर लेती है कि वो ट्यूटर की बॉडी को नदी में फेंक कर आई है। लेकिन उसके कत्ल की बात को वो अभी कबूल नहीं करती और वो कहती है कि जब वो उसके घर गई तो उसका पहले से ही किसी ने मर्डर कर दिया था और उसका मर्डर करने वाले आदमी ने ही उसे बोला था कि अगर वो उस बॉडी को ठिकाने लगा देगी तो वो उसकी जान बख्श देगा, इसीलिए उसने ये सब किया। लेकिन अब तक के उसके बयानों से पुलिस को ये तो जाहिर हो गया था कि ये लड़की अब भी पूरा सच नहीं बोल रही, इसीलिए पुलिस उससे थोड़ा और सख्ती से पूछताछ करती है और इस बार वो सारा सच कबूल कर लेती है कि उसी ने उस ट्यूटर का कत्ल किया है और कैसे उसने एक नकली आईडी बनाकर उसे अपने जाल में फंसाया था। और जब पुलिस ने उससे कत्ल की वजह पूछी तो उसने कहा कि यह कत्ल उसने आउट ऑफ क्यूरियोसिटी किया था, उसे देखना था कि किसी का कत्ल करना कितना मज़ेदार होता है। और वो ये भी बताती है कि उसने हवांगजा जो कि एक कोरियन मूवी है वो देखी थी, जिसमें ये दिखाया गया था कि एक लड़की दूसरी लड़की का कत्ल कर कर उसकी आइडेंटिटी चुराकर उसी के नाम से रहने लगती है। और उसका भी प्लान कुछ ऐसा ही था, वो भी उस ट्यूटर को मारने के बाद उसकी आइडेंटिटी चुराकर उसी की ज़िंदगी जीना चाहती थी, उसी के घर में रहने वाली थी और उसी के कपड़े पहनना चाहती थी।
उसका एक कन्फेशन सुनकर पुलिस वाले भी हैरान थे, क्योंकि यूजुंग बाकी क्रिमिनल से अलग थी। उसके दिल में उस कत्ल को लेकर बिल्कुल भी पछतावा नहीं था। वो बस आराम से ही बॉडी को काटना, उसे ठिकाने लगाना, इन सब की डिटेल्स दे रही थी। इसीलिए पुलिस ने फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स की मदद ली, जिन्होंने इस केस को और यूजुंग के बिहेवियर को अच्छे से स्टडी किया और आखिर में उन्होंने ये रिजल्ट निकाला कि यूजुंग एक नॉर्मल इंसान नहीं है, वो एक साइकोपैथ है और अगर उसे पकड़ा नहीं जाता तो चांसेस थे कि वो आगे भी और कत्ल करती और एक सीरियल किलर बन जाती। और कैसी लगी आपको ये कहानी, लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे।